Hello, SK Helping Hand Tutorials welcomes you. NAS Question Bank कक्षा 8 विषय विज्ञान। तो यह परीक्षा आपकी 12 नवंबर को जो है निर्धारित है। उम्मीद है आप इसकी तैयारी में लगे हुए हैं। पहला प्रश्न हम देखते हैं, प्राकृतिक रेशे का सही युग्म है। रेयान रुई, नायलॉन डेक्रॉन, रुई जूट, मूंज व रेयॉन। तो पहले का जो सही उत्तर है वो है स, रुई और जूट। अगला प्रश्न हम देखते हैं, टेरिकॉट किन दो रेशों से मिलकर बना है? टेरेलिन व कपास, रेयॉन व रेशम, नायलॉन व कपास, पॉलिस्टर व नायलॉन। तो दूसरे का सही उत्तर है अ, टेरेलिन व कपास से टेरिकॉट बना है। प्रेशर कुकर का हत्था किस प्रकार के प्लास्टिक का बना होता है? बैकेलाइट, पीवीसी, पॉलीथीन या नायलॉन। तो प्रेशर कुकर का जो हत्था है वह बना होता है बैकेलाइट का, तो इसका उत्तर है अ। अगला प्रश्न हम देखते हैं, पटाखे छोड़ते समय रेणु के कपड़ों में अचानक आग लग गई, उसके कपड़े पिघलकर शरीर से चिपक गए, तो बताइए उसके कपड़े किस प्रकार के रेशे से बने हुए थे? कृत्रिम रेशों से, प्राकृतिक रेशों से, दोनों प्रकार के रेशों से, दोनों प्रकार के रेशों में से कोई भी नहीं। तो चौथे का उत्तर है अ, कृत्रिम रेशों से। इसीलिए कहा जाता है कि जब आप पटाखे इत्यादि छोड़ते हैं तो रेशमी वस्त्र नहीं पहने। तो बच्चों आप भी ध्यान रखिएगा दिवाली के समय में। राकेश को उसकी माँ ने गर्मियों में सूती कपड़े पहनने की सलाह दी, आपकी राय में इसका क्या कारण हो सकता है? सूती कपड़े जल्दी धुल जाते हैं, सूती कपड़े जल्दी सूख जाते हैं, सूती कपड़े हल्के होते हैं, सूती कपड़े गर्मी में पसीना सोख लेते हैं। तो इसका सही उत्तर है द, सूती कपड़े गर्मी में पसीना सोख लेते हैं। घड़ी साज घड़ी सुधारने में कौन से लेंस का उपयोग करते हैं? उत्तल लेंस, अवतल लेंस, अवतल व उत्तल दोनों लेंस, अन्य कोई लेंस। तो छठे का उत्तर है उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। अगला प्रश्न, रमेश की दादी को ना पास की वस्तु स्पष्ट दिखती है ना ही दूर की वस्तु, तो बताइए उसे किस प्रकार की दृष्टि दोष है? दूर दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष, जरा दृष्टि दोष, मोतियाबिंद। तो इसका सही उत्तर है स, जरा दृष्टि दोष, जिसमें कि दोनों ही में दिक्कत है, दूर की वस्तु देखने में भी और नज़दीक की वस्तु देखने में भी। तो सही उत्तर स। अगला प्रश्न देखते हैं आठवां, पर्यावरण में वायु का संगठन संतुलित बना रहता है। इस कथन की पुष्टि में उपयुक्त तर्क है। ज्वालामुखी के फटने से, जंगल में आग लगने से, प्रकृति में जंतु व वनस्पति में परस्पर आदान प्रदान से, कल कारखानों, वाहनों व निर्माण कार्य निरंतर बढ़ोतरी से। तो आठवें का उत्तर है स, प्रकृति में जंतु व वनस्पति में परस्पर आदान प्रदान से। अगला प्रश्न, निम्नलिखित चित्र को देखकर बताइए कि वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है। तो यहाँ पे आप चित्र देख सकते हैं, ये जो है आपको यहाँ पे आ, एंगल आपको देखना है इसका, जो इसमें एंगल कौन सा बन रहा है आपको ये ध्यान देना है। देख सकते हैं यहाँ पे नाइट्रोजन N2 का जो है वो इतना बड़ा बन रहा है, यहाँ से लेके यहाँ तक। वापस बताते हैं आपको, देखिए ये जो है ये बन गया N2 का। अब हम अगला देखते हैं, अन्य गैसें जो हैं वो कितनी है, केवल इतनी, ठीक है, ये सिर्फ इतना सा ही एंगल इसका बन रहा है। और फिर उसके बाद जो मुख्य गैस में दिया हुआ है O2 यानी कि ऑक्सीजन, तो वो ये जो हिस्सा है ये O2 का है, ये वाला, और यहाँ पे ये अन्य गैसें हैं। तो हमें आप चित्र देख करके भी स्पष्ट हो रहा है, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, अन्य गैस या उपयुक्त सभी। तो नौवें का उत्तर है ब, नाइट्रोजन जो है वह अधिकतम हिस्से में पाई जाती है, तो ब जो है सही उत्तर है। अगला हम देखते हैं प्रश्न, यह चित्र किस प्राकृतिक परिघटना को दर्शाता है? तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो है आ, किस तरीके से रेत का वो उठ रहा है। अ, कीप के आकार के बादल का टॉर्नेडो, सुनामी, चक्रवात, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है अ। दसवें का उत्तर है कीप के आकार के बादल का टॉर्नेडो, ठीक है। अगला प्रश्न हम देखते हैं, हमारी जीवन शैली पर्यावरण मित्र जैसी होनी चाहिए। पर्यावरण मित्र जो कि पर्यावरण का ध्यान रखता है, ताकि पर्यावरण को क्षति ना पहुंचे, इसके लिए आप क्या प्रयास करेंगे, आप क्या कोशिश करेंगे? जैव अपघटनीय उत्पादों का अधिकतम उपयोग, पुनः चक्रण योग्य पदार्थों का उपयोग, प्राकृतिक संसाधनों का सीमित व संयमित उपयोग, उपयुक्त सभी। तो ये जो सभी हैं ये उपयोग आ, में लिए जाने चाहिए। तो इसका सही उत्तर ग्यारहवें का हो जाता है द, उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न देखते हैं, पर्यावरण संरक्षण के लिए राजस्थान में किए गए प्रयास निम्नलिखित में से हैं। पिपलात्री ग्राम के किरण निधि संस्था के कार्य, चित्तौड़गढ़ किले में रानी पद्मिनी का जौहर, खेजड़ली ग्राम में अमृता देवी का बला बलिदान। तो अ व स इसने दोनों दिए हैं, अर्थात ये और ये। तो इसका सही उत्तर जो है वो है द, अ और स दोनों ही इसके सही उत्तर हैं। तो उत्तर क्या है हमारा, द है। अगला प्रश्न चलते हैं हम, तेरहवां प्रश्न, जंतु कोशिका में कौन सा कोशिकांग नहीं पाया जाता? माइटोकॉन्ड्रिया, हरित लवक, राइबोसोम या रिक्तिका। तो जंतु कोशिका में जो नहीं होता है वो है हरित लवक, जो कि पौधों में पाया जाता है।
फोर्टीन्थ क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान के प्रसिद्ध व्यंजन दाल बाटी में निम्न में से कौन सा भोजन अवयव क्रमशः स्थित है? प्रोटीन व कार्बोहाइड्रेट, वसा व प्रोटीन, खनिज व प्रोटीन, जल व कार्बोहाइड्रेट। तो फोर्टीन का इसका सही उत्तर है अ, क्योंकि देखिए दा, दाल जो है वो दाल व बाटी, दाल है तो प्रोटीन है और बाटी है तो उसमें कार्बोहाइड्रेट्स रहेंगे क्योंकि पूरा उसमें घी वगैरह रहता है। अगला देखते हैं, भोजन में उच्च रेशे प्राप्त करने के लिए किसका सेवन करना चाहिए? छिलके वाली दाल, आटे की चोकर, छिलके सहित फल, उपयुक्त सभी। तो पंद्रह का उत्तर है द, इन सभी में रेशा पाया जाता है इसलिए इन सभी का सेवन हमें करना चाहिए। सोलहवां प्रश्न, प्रार्थना सभा में कविता को अचानक चक्कर आ गए, आप उसे क्या खाने को देंगे? चिप्स, कुरकुरे, अ व ब दोनों, ग्लूकोज के बिस्किट। तो चक्कर आ गए हैं तो उसे हम स्पष्ट सी बात है ग्लूकोज के बिस्किट देंगे। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से मसाले का सही युग्म है? हल्दी, लौंग, सौंफ, मूंगफली, काली मिर्च, तिल, मिर्च, मूंगफली। तो इसके अंदर जो है मसाले कौन से हैं ये हमें बताना है, तो ये हल्दी और लौंग दोनों ही मसाले हैं। अगला प्रश्न हम चलते हैं, श्यामू के हाथ से अचानक कांच का ग्लास गिरकर टुकड़े टुकड़े हो गया, यह कांच का कौन सा गुण धर्म है? आघातवर्धनीय, तन्य, भंगुर या मुलायम। तो 18 का उत्तर है स, भंगुर है। भंगुर यानी कि जो चीज़ जल्दी से टूट जाती है, टुकड़े हो जाती है। उन्नीसवां प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से अंडज जंतुओं के समूह को पहचानना है। गिलहरी, गाय, तोता, मैना, छिपकली, मेंढक, कबूतर, तोता, घोड़ा, सांप, मछली या भैंस। तो 19 का जो सही उत्तर है वो है ब। आपको अंडज जंतु यानी कि जो जंतु अंडे देते हैं उनका जो है समूह बताना है, तो इसका सही उत्तर ब है। बाकी में आप देखिए गाय है तो गाय बच्चे को ही जन्म देती है, घोड़ा बच्चे को जन्म देता है और फिर भैंस जो है बच्चे को जन्म देगी। तो सिर्फ ब में जो है मैना, छिपकली और मेंढक अंडा देंगे। कौन सी अधातु विद्युत व ऊष्मा की सुचालक है? प्रश्न संख्या 20, उत्तर इसका देखते हैं। लकड़ी, ग्रेफाइट, प्लास्टिक या रबड़। तो इसका जो सही उत्तर है वो है ब, ग्रेफाइट। अगला प्रश्न देखेंगे, सोनू ने अपना स्वेटर जैसे ही उतारा उसके बाल खड़े हो गए, ऐसा किस बल के प्रभाव के कारण होता है? चुंबकीय बल, स्थिर वैद्युत बल, घर्षण बल या पेशीय बल। तो 21 का सही उत्तर है ब, स्थिर विद्युत बल। हमारी आंख में कौन सा लेंस होता है? उत्तल, अवतल, अ, ब, ब दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो 22 का सही उत्तर है अ, उत्तल लेंस जो है हमारी आंख में होता है। अगला प्रश्न 23, ऐसा लेंस जो बीच में से पतला व किनारों से मोटा होता है, उत्तल, अवतल, अ व ब दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो तेईस का सही उत्तर है ब। अवतल लेंस होता है जो बीच में से पतला और किनारों से मोटा होता है। इस तरीके से ये होता है। अवनीश के पास एक लेंस है जो बीच में से मोटा व किनारों पर पतला है। उस लेंस से वह सूर्य के प्रकाश में अपने मित्र के हाथ पर चलका गिराता है। थोड़ी देर में ही मित्र के हाथ की त्वचा जलने लगती है। बताइए अवनीश के पास कौन सा लेंस है? अपसारी, अभिसारी, अ व ब दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो चौबीस का जो सही उत्तर है वो है ब, अभिसारी लेंस है। हाँ, आपने भी कभी-कभी देखा होगा, बच्चे भी खेलते हैं इस तरीके का, जो है सूरज की किरणों को वह एक ही जगह पर फोकस करने पर गर्मी लगने लग जाती है और थोड़ी देर बाद जलन भी होने लग जाती है। निषेचन के पश्चात बना युग्म क्या होता है? अगुणित, अगुणित, बहुगुणित, त्रिगुणित, द्विगुणित। तो 25 का जो सही उत्तर है वो है द्विगुणित। अगला प्रश्न देखते हैं। अनिल ने आलू की कलिकाओं को काटकर जमीन में बो दिया। वह आलू की खेती करने के लिए किस विधि का प्रयोग कर रहा है? अलैंगिक जनन, कायिक जनन, लैंगिक जनन या अनिषेक जनन? तो 26 का जो सही उत्तर है वो है ब, कायिक जनन। अगला प्रश्न हम देखते हैं। कॉलम ए और कॉलम बी का सही सुमेल है। तो यहाँ पे दो कॉलम दिए गए हैं ए और बी। अब यहाँ पे नीचे उत्तर दिया गया है तो इसका सही सुमेल बताना है हमें, कॉलम ए का और बी में कौन सा सही सुमेल है। पहले हम कॉलम ए देख लेते हैं, खंडन, मुकुलन, अनिषेक जनन और लैंगिक जनन। और यहाँ पे जो हमें दिया गया है वो है सरसों, केला, यीस्ट और स्पाइरोगायरा। तो खंडन से जो क्या होगा, ठीक है, तो हम देखते हैं क्या होता है खंडन से। खंडन होता है स्पाइरोगायरा, ठीक है, तो ए का उत्तर हो गया चार। तो अब हम देखते हैं ए में चार किसके लिए दिया गया है, तो दो में दिया गया है, तो हमें आगे और देखना होगा। मुकुलन, तो मुकुलन जो है वो उसका सही उत्तर है सरसों, ठीक है, तो दूसरे में एक नहीं, मुकुलन जो होगा वो होगा यीस्ट, सॉरी मुकुलन आपका यीस्ट है।
मुकुलन के साथ में जाता है यीस्ट, ठीक, खंडन के साथ में स्पायरोगोरा। तो मुकुलन में आप देखिए बी में तीन नंबर दिया गया है अ में, ठीक, तो यहाँ पे भी तीन नंबर, अब यहाँ पे भी तीन नंबर, तो हमें और आगे देखना होगा। अनिषेक जनन सी के लिए कौन सा सही उत्तर है? तो सी अनिषेक जनन होता है केला, तो ये जो है ये सही उत्तर जाता है। तो इसका सही उत्तर है अ, लैंगिक जनन है सरसों। अगला प्रश्न, मेलाटोनिन हार्मोन स्रावित करने वाली अंतःस्रावी ग्रंथि का नाम है। हमें बताना है कि यह हार्मोन कौन सी ग्रंथि स्रावित करती है, पीयूष ग्रंथि, अवटु, पिनियल या अग्नाशय। तो इसका जो सही उत्तर है वो है स पिनियल ग्रंथि मिल्टे मेलाटोनिन नामक हार्मोन का स्राव करती है, पिनियल ग्रंथि स सही उत्तर है। अगला प्रश्न, मधुमेह रोग के लिए उत्तरदायी ग्रंथि है, पीयूष ग्रंथि, अग्नाशय, अक्टू ग्रंथि या यकृत। तो इसका सही उत्तर है ब अग्नाशय। लघुपतन होने से परिपथ में अत्यधिक विद्युत धारा प्रवाहित होने से घर के विद्युत उपकरण में आग लग सकती है। इस दुर्घटना से बचने के लिए क्या करते हैं? फ्यूज तार को परिपथ में समांतर क्रम में लगाएंगे, फ्यूज तार को परिपथ में श्रेणी क्रम में लगाएंगे, आग को बुझाने का प्रयास करेंगे, इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका जो सही उत्तर है वो है ब, फ्यूज तार को परिपथ में श्रेणी क्रम में लगाएंगे। तो श्रेणी क्रम में लगाने से ये होगा कि जब भी तेज़ विद्युत सप्लाई आ जाएगी तो वह जो फ्यूज़ तार है श्रेणी क्रम में होने के कारण खुद टूट जाएगा, कनेक्शन जल के ख़त्म हो जाता है वहाँ पे और आगे विद्युत सप्लाई नहीं होता है। तो फ्यूज़ तार को हम श्रेणी क्रम में लगाएंगे। अगला प्रश्न, बारिश के दिनों में जलाशयों का जल प्रदूषित हो जाता है। ऐसे जल के उपयोग से आपके मित्र को उल्टी दस्त की शिकायत हो गई, आप उसे क्या सलाह देंगे? पानी उबालकर पिएं, ओ आर एस घोल का उपयोग करें, डॉक्टर से उपचार लें, उपयुक्त सभी। तो इसका सही उत्तर हम अपने आप से भी दे सकते हैं, द इसका सही उत्तर उपयुक्त सभी। बारिश के दिनों में जलाशयों का जल प्रदूषित हो जाता है। ऐसे जल के उपयोग से बीमारियों की संभावना बढ़ जाती है। जल के शुद्धिकरण के लिए आप किस विधि का उपयोग करेंगे? फिटकरी डालकर जल को शुद्ध करेंगे, जल को उबालकर शुद्ध करेंगे, जल का क्लोरीनीकरण करके या उपयुक्त सभी। तो इसका जो सही उत्तर है वो है द उपयुक्त सभी। हम फिटकरी भी डाल सकते हैं, उबाल भी सकते हैं और क्लोरीनीकरण भी कर सकते हैं। तैंतीसवां देखते हैं, निम्न में से कौन सा सेल का सांकेतिक चित्र है? तो सेल का सांकेतिक चित्र आप यहाँ पे चित्र देख सकते हैं। जो इसका सही उत्तर है वो है अ, जिसमें कि पॉजिटिव और नेगेटिव दिया गया है। एक पॉजिटिव है और एक नेगेटिव है, इसमें दोनों नेगेटिव है तो ये सही उत्तर नहीं है। यहाँ पे दोनों पॉजिटिव हैं तो धनात्मक, दोनों धनात्मक नहीं होता। यहाँ पे पहले नेगेटिव है और फिर पॉजिटिव है, तो हमें इसका क्रम भी ध्यान रखना है। आप लोग ये बात ध्यान में रखिएगा कि पहले पॉजिटिव है और फिर नेगेटिव है। तो तैंतीस का जो उत्तर है वो अ है।
थर्मामीटर में कौन सा चमकीला पदार्थ भरा होता है? थर्मामीटर जो या जो तापमान लेने के लिए शरीर का हम प्रयोग करते हैं, सभी ने देखा होगा आपने। सोना, चांदी, पारा या एल्यूमिनियम, तो इसके अंदर पारे का प्रयोग किया जाता है। स इसका सही उत्तर है। प्रश्न संख्या पैंतीस, एक्स धातु को हथेली पर रखने से वह तुरंत पिघल जाती है। एक्स धातु का नाम बताइए। सोडियम, लिथियम, पोटेशियम या गैलियम। ऐसी कौन सी धातु है जो हाथ पर रखने से ही पिघल जाती है? तो वह है द गैलियम. अगला प्रश्न हम देखते हैं। एक परखनली में जस्ते के कुछ टुकड़े डालकर उसमें एक्स पदार्थ मिलाने पर वाई गैस बनती है। निम्नलिखित में से एक्स व वाई है। देखिए, हमने जस्ता डाला उसके कुछ टुकड़ों में और फिर उसमें हमने कोई एक्स पदार्थ मिलाया और वाई गैस बन गई। तो हमने क्या पदार्थ मिलाया और कौन सी गैस बन गई हमें यह बताना है। तो जस्ते में क्या चीज़ मिलाने पर गैस उत्पन्न होगी? तो इसका सही उत्तर है स, अम्ल। अम्ल मिलाने पर H2 गैस उत्पन्न होगी। दिया सलाई में किस धा, अधातु का उपयोग किया जाता है? लाल फास्फोरस, सोडियम, मरकरी या कार्बन। जो सैंतीस है वो है अ, लाल फास्फोरस का प्रयोग दिया सलाई में किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं। सोनू ने मैग्नीशियम के तार को जलाया, इससे बनी राख में थोड़ा पानी मिलाकर विलयन बनाया। फिर उसने लाल लिटमस पत्र द्वारा परीक्षण करने पर पाया कि वह नीला हो जाता है। तो बताइए कि उस विलयन की प्रकृति क्या है। तो परीक्षण द्वारा पाया कि वह नीला हो जाता है। लाल लिटमस जब नीला हो जाता है तो उसकी प्रकृति कैसी होगी? अम्लीय, क्षारीय, उदासीन या कोई नहीं। तो अड़तीस का सही उत्तर है ब, क्षारीय। घरों में तांबे के लोटे की चमक कुछ दिनों में कम हो जाती है। उसका उपयुक्त कारण है लोटे का पुराना हो जाना, लोटे पर मिट्टी जम जाना, अ व ब दोनों वायु व नमी के संपर्क के कारण। तो उनचालीस का उत्तर सही उत्तर तो द है, वायु व नमी के कारण। अगला प्रश्न देखते हैं। सोडियम धातु से निर्मित यौगिक नहीं है। नमक, धावन सोडा, खाने का सोडा या चूना पत्थर। तो इसका जो सही उत्तर है वो है द, चूना पत्थर। ऐसे पदार्थ जिनकी आकृति व आयतन निश्चित होता है कहलाते हैं ठोस, द्रव, गैस या प्लाज्मा। इकतालीस का सही उत्तर है ठोस। निम्न में से मिश्र धातु है सोना, चांदी, पीतल या तांबा। तो बयालीस का उत्तर है स, पीतल। मुकेश को सर्दी के मौसम में मक्का के ढोकले बहुत पसंद हैं। मक्का निम्न में से किस प्रकार की फसल है? खरीफ, रबी, जायद या कोई नहीं। तो तियालीस का सही उत्तर है अ, खरीफ की फसल है यह।
अगला प्रश्न देखते हैं, राधा गेहूं की फसल बोने के कुछ दिन बाद अनावश्यक पौधों को उखाड़ उखाड़ कर फेंकती है, वह ऐसा क्यों करती है? गेहूं के पौधों को पर्याप्त पोषक तत्व प्राप्त हो, उन पौधों को अन्यत्र उगाने के लिए, उसमें कीड़े लग गए हैं, इनमें से कोई नहीं। तो चवालीस का सही उत्तर है अ, ताकि जो गेहूं के पौधे हैं, सही पौधे जो हैं, उनको पूरा पोषक जो है ज़मीन से प्राप्त हो सके, दूसरे पौधों में बंटे नहीं, इसलिए तो सही उत्तर हो जाता है इसका अ। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से रबी की फसल का सही युग्म है। रबी की फसल हमें बतानी है कौन सी है इसमें से, मटर, सरसों, मूंग, उड़द, तरबूज, खरबूजा या कोई भी नहीं। तो इसका सही उत्तर है मटर व सरसों। रबी की फसल लगाई जाती है सर्दी में। पालक की सब्जी में पौधों के किस भाग का उपयोग होता है? बीज, फल, पत्ती या फूल। तो ये हम सभी जानते हैं कि पालक जो है पत्ते होते हैं, तो स इसका सही उत्तर है। प्रश्न संख्या सैंतालीस, निम्न में से कौन सा स्वपोषी पादप है? अमरबेल, म्यूकर, बरगद या ड्रोसेरा। तो सैंतालीस का सही उत्तर है स, बरगद। अगला देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण क्रिया के लिए आवश्यक तत्व है क्लोरोफिल, प्रकाश, CO2 या उपयुक्त सभी। तो 48 का सही उत्तर है द, उपयुक्त सभी। इनके अभाव में जो है प्रकाश संश्लेषण, जिसे कि फोटोसिंथेसिस कहा जाता है, क्रिया नहीं हो सकती। फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं, गोबर पर लगने वाले छत्रक किस प्रकार के पादप हैं? मृतजीवी, स्वपोषी, कीटभक्षी या सहजीवी। तो 49 का सही उत्तर है अमृतजीवी। कीटभक्षी पादपों का सही युग्म पहचानना है। ड्रोसेरा, घटपर्णी, अमरबेल, नीम, ड्रोसेरा मोनोट्रोपा, बरगद और गुलाब। तो जो कीट भक्षी यानी दूसरे कीटों को खा जाते हैं, ये बंद हो जाते हैं। जैसे कीट बैठता है तो बंद हो जाते हैं और उसमें से वह उसका जो है पोषक तत्व उससे प्राप्त कर लेते हैं। तो ये है ड्रोसेरा और घटपर्णी। अ इसका सही उत्तर पचास का। इक्यावनवा प्रश्न, शहतूत किस प्रकार का फल है? सरस, सरल फल, पुंज फल, संग्रहित फल या उपयुक्त में से कोई भी नहीं। तो इक्यावन का सही उत्तर है स, संग्रहित फल है ये। टेमीफ्लू नामक दवाई किस रोग के उपचार के लिए दी जाती है? हेपेटाइटिस, कैंसर, कुष्ठ रोग या स्वाइन फ्लू। तो बावन का सही उत्तर है द, स्वाइन फ्लू के लिए यह दी जाती है। कौन सी दवाई? टेमीफ्लू। टेमीफ्लू आप देख सकते हैं यहाँ पे नाम इसका दे रखा है यह।
टेमीफ्लू नामक दवाई। और किस रोग के लिए दी जाती है? यह दी जाती है स्वाइन फ्लू के लिए। अगला प्रश्न हम देखेंगे, सर्दी खांसी जुकाम में आपको मुख पर खांसते समय रुमाल रखने को कहा जाता है। यह संक्रामक रोग है, यानी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। यह असंक्रामक रोग है, यह एक सभ्य व्यक्ति का लक्षण है। अ व ब दोनों। तो तिरपन का सही और वास्तविक कारण है अ, क्योंकि यह संक्रामक रोग है, इन्फेक्शियस डिजीज है। अगला प्रश्न, टूथपेस्ट बनाने में किस सूक्ष्म जीव का उपयोग होता है? Xanthomonas campestris, Rhizobium, Clostridium botulinum, Lactobacillus. तो चौपन का सही उत्तर है अ, जेंथोमोनास कैपेस्ट्रिस। तो आप इस नाम को ध्यान में रखिएगा, टूथपेस्ट में यह प्रयोग होता है। इसका जो सही उत्तर है वो है अ। अगला प्रश्न, तालाबों के किनारे हरे रंग की फिसलनदार काई पाई जाती है, यह किस प्रकार का सूक्ष्म जीव है? पहले तो हमें यह जान लेना है कि वह सूक्ष्म जीव है, कवक, शैवाल, जीवाणु या प्रोटोजोआ। तो पचपन का सही उत्तर है ब, यह शैवाल है। अगला प्रश्न हम देखते हैं छप्पन, दस्त लगने पर डॉक्टर ओआरएस घोल के उपयोग की सलाह देते हैं। ओआरएस का पूरा नाम क्या है? Oral rehydration solution, oral rehydration solid, oral rehydration stands, oral right solution. तो इसका जो सही उत्तर है वो है अ, ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन। अगला प्रश्न देखेंगे, भारत का प्रथम कृत्रिम उपग्रह कौन सा है? आर्यभट्ट, भास्कर, सोयूज या रोहिणी? तो जो सत्तावन है इसका सही उत्तर है अ, आर्यभट्ट। अगला प्रश्न देखेंगे, दही जमने की क्रिया में उपयोगी सूक्ष्म जीव कौन सा है? स्ट्रेप्टोकोकस, राइजोबियम, लैक्टोबैसिलस या जेंथोमोनास? तो अट्ठावन का सही उत्तर है स, लैक्टोबैसिलस जो है वह दही जमने में सहायता करता है। प्रश्न संख्या उनचास, उनसठ, शानू को नींबू की शिकंजी पीने से उसे कौन से विटामिन की प्राप्ति हुई? नींबू की शिकंजी यदि हम पियेंगे तो नींबू कैसा होता है? खट्टा। तो खट्टी चीज़ से हमें हमेशा ही विटामिन सी की प्राप्ति होती है। तो इसका सही उत्तर है स। अगला प्रश्न हम देखेंगे, प्रसून के पैरों की हड्डियां मुड़ गई हैं, वह घुटने पास पास आ गए हैं, बताइए उसके शरीर में किस विटामिन की कमी हो गई है? Vitamin A, vitamin B, vitamin C या विटामिन डी? तो जब हड्डियों की बात होती है तो वहाँ पे हमेशा ही विटामिन डी की बात हो रही होती है, हड्डियों को जो कि मजबूत बनाता है। खून की कमी को पूरा करने के लिए निम्नलिखित में कौन सा भोज्य पदार्थों का समूह सही है? पालक, गाजर, मूली, पालक, चुकंदर, अनार, आलू, मेथी, अनार, आलू, पालक, मेथी। तो इसका सही उत्तर है पालक, चुकंदर, अनार, क्योंकि यह खून की कमी को पूरा करता है।
निम्न खाद्य श्रृंखला में द्वितीय उपभोक्ता का चयन करना है। उत्पादक, प्राथमिक उपभोक्ता, तृतीय उपभोक्ता और तृतीयक उपभोक्ता। मोर, गाय, सांप और चिड़िया। तो जो बासठ है उसका सही उत्तर है सांप। ये जो है कौन है? द्वितीयक उपभोक्ता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं चित्र दिया हुआ है हमें, ये पौधा दिया हुआ है, पौधे को कौन खा रहा है। चित्र भी स्पष्ट नहीं है बहुत ज़्यादा, इसको हम जूम करते हैं थोड़ा सा। तो यहाँ पे यह चूहा सा बना रखा है और फिर जो है इसको कौन कौन खा रहा है आगे, और सांप, चूहे को सांप खाता है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि उत्पादक, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता आपको बताना है। तो पौधे को चूहा खा रहा है, चूहे को सांप खाएगा, तो द्वितीयक उपभोक्ता हो गया स सांप। स इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न हम देखते हैं, जलती हुई मोमबत्ती को कांच के जार से ढकने पर मोमबत्ती बुझ जाती है, इसका कारण है जार में ऑक्सीजन का खत्म होना, जार में कार्बन डाइऑक्साइड का खत्म हो जाना, जार में नाइट्रोजन का खत्म हो जाना, या इनमें से कोई भी नहीं। तो जार में ऑक्सीजन का ख़त्म हो जाना है, क्योंकि जब जार को बंद कर दिया जाता है, ऊपर से ढक दिया जाता है, तो ऑक्सीजन जितनी देर रहेगा वहाँ पे उतनी देर मोमबत्ती जलेगी, उसके बाद वह बुझ जाएगी। सर्दी की रातों में बंद कमरे में अंगीठी जलाकर सोने से व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, इसका निम्न में से क्या कारण है? अंगीठी से आग लग जाना, कार्बन मोनोऑक्साइड बनना, कमरे का ज़्यादा गर्म हो जाना, कमरे का ज़्यादा ठंडा हो जाना। तो चौंसठ का सही उत्तर है ब, कार्बन मोनोऑक्साइड बनना। पैंसठवां प्रश्न, घरों में खाद्य पदार्थ के परीक्षण के लिए सामान्यतः उपयोग करते हैं परिरक्षण, परिरक्षण यानी बचाने के लिए, नमक, मिर्च, कपूर या हल्दी। तो पैंसठ का सही उत्तर है अ। हम बहुत सी चीज़ों को सुखाते हैं, परिरक्षण या अचार इत्यादि बना करके हम रखते थे तो वह परिरक्षण कहलाता है, सुखाना या अचार इत्यादि बना लेना, तो उसमें हम नमक का प्रयोग करते हैं। समान आयतन वाले डिब्बों में भरे निम्न पदार्थों में से किसका द्रव्यमान अधिक होगा? रुई का, रेत का, लकड़ी का बुरादा या पानी। तो छियासठ का सही उत्तर है ब, रेत का द्रव्यमान अधिक होगा। सिक्सटी सेवेंथ क्वेश्चन देखते हैं, पूजा जब तालाब में पत्थर व लकड़ी को एक साथ फेंकती है तो पत्थर पानी में डूब जाता है, लेकिन लकड़ी पानी पर तैरती है, इस कथन इसका क्या कारण है? पत्थर का घनत्व पानी से कम है, लकड़ी का घनत्व पानी से अधिक है, पत्थर का घनत्व पानी से अधिक व लकड़ी का घनत्व पानी से कम है, उपयुक्त में से कोई भी नहीं। तो इसका सही उत्तर है स, जो पत्थर का है घनत्व वह अधिक होता है और लकड़ी का घनत्व पानी से कम होता है।
दही से मक्खन निकालने के लिए किस पृथक्करण विधि का उपयोग करते हैं? अपकेंद्रण, निष्पावन, वाष्पीकरण या निस्यंदन। तो इसका जो सही उत्तर है वह अपकेंद्रण है। अगला प्रश्न देखते हैं, कचरे के ढेर में से लोहे के टुकड़े पृथक करने के लिए पृथक्करण की किस विधि का उपयोग करेंगे? निष्पावन, अपकेंद्रण, निस्पंदन, चुंबकीय पृथक्करण विधि। तो इसका जो सही उत्तर है वो है द चुंबकीय पृथक्करण विधि, क्योंकि हमें लोहे के टुकड़ों को अलग करना है तो हम चुंबक का प्रयोग करते हुए उन्हें अलग कर लेंगे। घरों में एयर कंडीशनर व रेफ्रिजरेटर में भरी जाने वाली गैस जो ओजोन परत को क्षति पहुंचाती है, निम्न में से है C N G, L P G, C F C या इनमें से कोई भी नहीं। आ, तो स्टूडेंट्स, यह जो प्रश्न है बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे कॉम्पिटिशन्स में भी पूछा जाता है, तो आप इसके ऊपर विशेष ध्यान दीजिएगा। प्रश्न संख्या सत्तर का सही उत्तर है स सी एफ सी यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन। प्रसिद्ध स्मारक ताजमहल के क्षेत्र में मोटर वाहनों से सीसा रहित पेट्रोल का ही उपयोग किया जाता है, इसका क्या कारण है? वायु प्रदूषण को कम करने के लिए, ताजमहल को संक्षारित होने से बचाने के लिए, श्वास संबंधी रोगों से बचाने के लिए उपयुक्त सभी। तो इसका जो सही उत्तर है वो है द उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न देखेंगे, पर्यावरणीय प्रदूषण के कारण पृथ्वी के तापमान में निरंतर वृद्धि किस नाम से जानी जाती है? तो यह जो है जानी जाती है, इसको कहा जाता है विश्व उष्णन, ग्लोबल वार्मिंग जिसको हम सरल प्राय कर जानते हैं, तो यह है विश्व उष्णन। अगला प्रश्न हम देखते हैं, अम्ल वर्षा एक प्रकार का वायु प्रदूषण है जो कि दो तत्वों के ऑक्साइड के वातावरण की नमी के संपर्क में आने से होता है। अम्ल वर्षा, एसिड रेन। तो इसमें हमें बताना है कौन-कौन से तत्व होते हैं, सी और एन, एस और एन, सी और एस और एस और सी एच फोर। तो इसका जो सही उत्तर है वो है ब, सल्फर और नाइट्रोजन जो है के तत्व मिलने से एसिड रेन होती है। तो फ्रेंड्स, आपने यहाँ तक के प्रश्न देख लिए हैं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया, उपयोगी लगा हो तो do like the video and do share it. Channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो डू सब्सक्राइब. धन्यवाद।